जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देंगे, हाँ यार ये बात तो बिल्कुल ठीक है, जिसकी वजह से आपको बड़ा बजट रिक्वायर्ड नहीं है, सिर्फ रिक्वायर्ड है करते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करते हैं, जिसकी वजह से गरम धरम रेस्टोरेंट को ऐसे नहीं है कि आमलेट में कुछ यूनिकनेस है, फेमस इसलिए क्योंकि इनकी भारत का सबसे बड़ा पराठा, भारत का सबसे बड़ा लस्सी का ग्लास, भारत का सबसे बड़ा। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, हम में से हर व्यक्ति अपने बिजनेस या प्रोफेशन को एडवर्टाइज करना चाहता है, एक Brand क्रिएट करना चाहता है, लेकिन कई बार बजट ना होने की वजह से वो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट marketing पर या प्रमोशन पर नहीं लगा पाता। ऐसे में कई ऐसे तरीके हम देख सकते हैं जहां पर हम बहुत लो बजट में या ना के बराबर बजट में अपनी Branding कर सकें। ज़रूरत है लोगों को अपने Brand के साथ जोड़ने की, और लोग जब आपके Brand का विज्ञापन करना शुरू करेंगे, शेयरिंग करना शुरू करेंगे, तो बहुत कम समय में आपका Brand viral हो जाएगा। और एक बार अगर आपका Brand viral हो जाता है तो बिना बजट के ही आप अपने बिजनेस को एडवर्टाइज कर सकते हैं। आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं, how to make a brand as a viral. अपने Brand को viral कैसे करें। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जिस Brand को आप viral करना चाहते हैं ना, उसकी टारगेटेड ऑडियंस क्या है। आपको ये देखना होगा कि आपके Brand के यूज़र कौन है या कौन सी ऐसी कम्युनिटी है जो आपके Brand को एडवर्टाइज करेगी या viral करेगी। उसके बाद में make your content visually oriented. आप ना ऐसा कंटेंट डिज़ाइन करें जो लोग विजुअल के रूप में समझ पाएँ, जैसे क्रिएटिव्स हो गए, होर्डिंग्स हो गए, या इस तरह के सुवेनियर्स हो गए जहां पर लोग अपना फोटो क्लिक करना पसंद करते हैं। अभी कई एग्जाम्पल मैं आपको यहां पर बताऊंगा। उसके अलावा work on the people emotion, कुछ ऐसा करें जहां आप किसी भी पर्सन के इमोशन को टच कर सकें। जैसे कोई फनी मोमेंट क्रिएट करें कि लोग फन की वजह से आपके वहां पर फोटो क्लिक करते हैं या आपका कंटेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करते हैं या अपने फ्रेंड्स को शेयर करते हैं। या इसके अलावा कोई हैप्पी मोमेंट ऐसा हो जहां लोग अपने खुशी के वो क्षण, वो पल लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं। या आपके Brand में या आपके बिजनेस में या आपके एडवर्टीजमेंट में कुछ ऐसा यूनिक हो जो लोगों को बहुत पसंद आए, उनके मन को भा जाए और उनको लगे यार ये चीज़ तो मैंने पहले कभी देखी नहीं है। अभी बहुत सारे एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पर दस से ज़्यादा एग्जाम्पल ऐसे बताऊंगा जहाँ पर लोगों ने यूनिक कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से उनका Brand viral हो गया। उसके अलावा पैट्रियोटिक, देशभक्ति की भावना को जोड़कर भी आप लोगों के साथ अपने बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं और वो लोग देशभक्ति की भावना के साथ आपके Brand को बहुत आसानी से एडवर्टाइज कर देते हैं। इसके अलावा कोई ऐसा माइलस्टोन हो जहां लोगों को लगे कि हाँ भाई ये माइलस्टोन हमें ज़िंदगी भर याद रहने वाला है और इसकी इन्फॉर्मेशन हमें ज़रूर डालनी चाहिए, शेयर करनी चाहिए फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, सोशल मीडिया पर, सभी जगह। इसके अलावा इमोशनल स्टोरीज़, बहुत सारे लोग ना अपने Brand को प्रमोट करने के लिए ऐसे इमोशंस को जोड़ते हैं जो लोगों की फीलिंग्स को बिल्कुल डिफरेंट रूप में इम्पैक्ट करता है, जिसकी वजह से लोग इमोशनल स्टोरी होने की वजह से उसको शेयर करना शुरू कर देता है। इसके अलावा वाला क्रिएटिविटी, और क्रिएटिविटी में क्या है, कुछ आप ऐसा क्रिएट करें जो आज तक किसी ने नहीं किया है। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूँ जो आपको ये सोचने पर मजबूर कर देंगे, हाँ यार ये बात तो बिल्कुल ठीक है, अगर ऐसी क्रिएटिविटी मैंने अपने बिजनेस में की होती तो शायद लोग मेरे Brand को viral कर देते। जैसे आप देखिए हरिद्वार में चोटी वाला, हरिद्वार में रेस्टोरेंट तो बहुत सारे हैं, लेकिन चोटी वाला रेस्टोरेंट के बाहर एक व्यक्ति एक इस तरह से वेशभूषा बनाकर बैठा होता है, तो लोग इसके साथ फोटो क्लिक करते हैं, सेल्फी क्लिक करते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करते हैं और अपनी खुशी और अपना जो डेस्टिनेशन है जहां पर वो गए हैं वो लोगों के साथ शेयर करते हैं, जिसकी वजह से बिना किसी कॉस्ट के ये Brand एडवर्टाइज हो जाता है। जैसे आप देखिए धर्म गरम रेस्टोरेंट, तो वहाँ पर बहुत सारी ऐसे सुवेनियर डेस्टिनेशंस बनी हुई हैं, जैसे शोले मूवी की एक यहाँ पर बुलेट लगी हुई है जहाँ पर जय और वीरू बैठते थे, लोग वहाँ बैठ के फोटो खिंचाते हैं, या जीप बनी हुई है पुलिस वालों की, या इस तरह से बहुत सारे डिज़ाइंस बने हुए हैं जहाँ पर लोग फोटो क्लिक करते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करते हैं, जिसकी वजह से गरम धर्म रेस्टोरेंट को खुद अपना एडवर्टीजमेंट नहीं करना पड़ता, लोग ही उसका एडवर्टीजमेंट viral कर देते हैं। इसके अलावा आप देखिए मैकडी भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है। मैकडी के बाहर इस तरह का एक जोकर बैठा होता है जहाँ पर बहुत सारे लोग एक स्माइल फेस के साथ बैठकर उसके हाथ के साथ में बैठकर अपनी सेल्फी खिंचाते हैं और सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं। तो ये एक तरीका है एडवर्टाइजमेंट करने का। बहुत सारे लोग अपनी क्रिएटिविटी की वजह से अपने Brand को प्रमोट करते हैं। जैसे आप देखें दुनिया का सबसे बड़ा पराठा, भारत का सबसे बड़ा पराठा, भारत का सबसे बड़ा लस्सी का ग्लास, भारत का सबसे बड़ा महाराजा थाली का रेस्टोरेंट है ना। जैसे सोडा वाला, ये कविताएं गाता है, डायलॉग सुनाता है, अलग अलग तरीके से सोडा की बॉटल खोल के दिखाता है, एक्टिंग करता है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से बहुत फेमस हो गया। एक व्यक्ति ने तो रनवे रेस्टोरेंट ही बना डाला, किसमें, एरोप्लेन में। एक पुराना एरोप्लेन लिया, उसको रिनोवेट किया, अंदर से उसमें सारा इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज किया और रेस्टोरेंट बना दिया। तो लोग एरोप्लेन रेस्टोरेंट में क्रेज़ की वजह से जाते हैं। तो यहाँ पर भी लोग एक तरह से viral एडवर्टीजमेंट करते हैं आपके Brand के। इसके अलावा आप देखिए टर्किश आइसक्रीम सेलर, ये क्या करता है, आइसक्रीम की कई बार ऐसी एक्टिविटी करता है कि लोगों को लगता है आइसक्रीम दे रहा है, कभी नहीं दे रहा, कभी दे रहा है, कभी नहीं दे रहा। बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ यहाँ जाते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, उस वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं और सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं, तो viral हो जाते हैं एक तरह से एडवर्टीजमेंट। इसके अलावा फायर पान आपने देखा, एक व्यक्ति सीपी में बैठा हुआ है, पान की दुकान है, वो कुछ ऐसा केमिकल डालता है जो बॉडी के लिए हार्मफुल भी नहीं है, उसमें आग जलाता है और जैसे ही मुंह में जाता है ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से वो आग बुझ जाती है। तो फायर पान का लोगों को बहुत क्रेज़ है, वीडियो बनाते हैं। अंडे आमलेट वाले अंकल, ये भी बहुत ज़्यादा फेमस हैं। ये क्यों फेमस है? ऐसे नहीं है कि आमलेट में कुछ यूनिकनेस है, फेमस इसलिए क्योंकि इनकी जो स्टोरी टेलिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक यूट्यूबर ने, एक फूड ब्लॉगर ने इनकी स्टोरी को रिकॉर्ड किया और सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, viral हो गई अंकल, इनका बिजनेस तेज़ी से बढ़ने लग गया, है ना। आप देखो, अगर आप कभी बद्रीनाथ, केदारनाथ ऐसी जगह पर गए हैं तो एक ऐसा डेस्टिनेशन आया था जिसके बाद हिंदुस्तान की सीमा ख़त्म हो जाती है। तो हिंदुस्तान की सीमा जब ख़त्म होती है तो वहाँ पर कोई ना कोई शॉप तो होगी, चाहे वो चाय की शॉप हो, चाहे वो खाने की शॉप हो, चाहे वो कपड़े की शॉप हो। तो एक व्यक्ति ने वहाँ बोर्ड लगाया, हिंदुस्तान की अंतिम चाय की दुकान।
और ये फेमस हो गई। क्यों? क्योंकि हिंदुस्तान के बॉर्डर पे जो भी वहाँ होगा वो लास्ट दुकान होगी। पर इस क्रिएटिविटी को यूज़ करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एम बी ए चाय वाला, ये पूरा का पूरा viral एडवर्टीजमेंट का बहुत इस्तेमाल करता है। ऐसे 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 टॉपिक्स बोलता है, ऐसे सब्जेक्ट बोलता है, ऐसे ऐसे कंटेंट बोलता है, जिसकी वजह से लोग वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और शेयर करते हैं। इसके अलावा आप देखिए अवधेश दुबे, जो ट्रेन में बहुत सारे टॉयज़, पर्सेज, वॉचेज, इस तरह की एक्सेसरीज बेचते हैं, लेकिन डायलॉग सुनाते हैं बहुत बढ़िया बढ़िया, कविताएं सुनाते हैं बहुत बढ़िया बढ़िया, लोग उनकी वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं और सभी जगह शेयर करते हैं। पॉलिटिकल जोक सुनाते हैं, नॉन पॉलिटिकल जोक सुनाते हैं, है ना। तो ये तरीके हैं जिसमें आप कुछ ऐसा करें, कुछ भी ऐसी यूनिकनेस हो जो आपके Brand को viral कर सके। एडवांटेजेस क्या हैं viral marketing की? Number one, people can build your brand. अब आपको Brand बिल्डिंग के लिए अपना माइंडसेट नहीं लगाना। एक बार आपने कुछ ऐसा यूनिकनेस किया, कुछ बिल्कुल डिफरेंट किया जो पहले कभी किसी ने नहीं किया, तो लोग आपके Brand को बिल्ड करेंगे। क्यों, कैसे करेंगे? वो आपकी इंफॉर्मेशन को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए सभी जगह शेयर करेंगे। और आज बहुत सारे लोग लाखों रुपए सोशल मीडिया पर खर्च करते हैं अपने Brand को प्रमोट करने के लिए। तो यूनिकनेस की वजह से लोग आपके Brand को बिल्ड करेंगे। इसके अलावा लार्ज बजट रिक्वायर्ड नहीं होगा आपको। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऑर्गेनिक Branding हो रही है। जब लोग आपकी पोस्ट को, वीडियो को, कंटेंट को, इमेजेस को, इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं तो वो ऑर्गेनिक Branding होती है। और ऑर्गेनिक Branding में आपका कोई बजट नहीं लग रहा है, लोग अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से उसको जोड़ रहे हैं, जिसकी वजह से आपको बड़ा बजट रिक्वायर्ड नहीं है। सिर्फ रिक्वायर्ड है तो यूनिकनेस क्या है, स्टोरी टेलिंग क्या है, आपके प्रोडक्ट में डिफरेंट क्या है, आपकी आपकी प्रेजेंटेशन में डिफरेंशिएशन क्या है। Take your brand in front of new audience. जब लोग उस इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं तो वो इंफॉर्मेशन नए लोगों तक पहुंचती है, और जब नए लोग भी उन इंफॉर्मेशन को देखते हैं तो उस तरह के प्रोडक्ट या उस तरह के सर्विस या उस तरह की डेस्टिनेशन पर जाना चाहते हैं, वो भी चाहते हैं वहाँ पर मैं क्लिक करूँ और वो शेयर करूँ। तो ये एक तरीका है, ये एडवांटेज है viral marketing की। इसके अलावा अब आप क्या करें, अब आपके मन में प्रश्न ये होना चाहिए कि सर viral marketing के बारे में तो मैं समझ गया, इसके एडवांटेजेस तो समझ गया, इसका फ़ायदा क्या होने वाला है ये समझ गया, अब मैं कैसे करूं viral marketing? तो उसका सीधा तरीका क्या है, what is unique in your business. सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करें आपके बिजनेस में यूनिक क्या है, या आपके प्रोडक्ट में यूनिक क्या है, या आपकी सर्विसेज में यूनिक क्या है, या आपके अंदर क्या ऐसा यूनिक है जो आप लोगों से शेयर कर सकते हैं। उसके अलावा what story you can tell, आप किस तरह की स्टोरी अपने Brand से कनेक्ट कर सकते हैं। And how you can touch emotion, आप लोगों के इमोशंस को कैसे टच कर सकते हैं, चाहे पैट्रियोटिक इमोशंस हों, चाहे एक स्टोरी टेलिंग बेस्ड इमोशंस हों, किसी भी तरह के इमोशंस को आप कैसे टच कर सकते हैं। वो सारे इमोशंस मैंने अभी पिछली स्लाइड में आपको बताए थे। अपने आप से तीन प्रश्न पूछें, और इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि सर मैं अपने बिजनेस को कैसे एडवर्टाइज करूं, तो राइट इन कमेंट बॉक्स, आप कमेंट बॉक्स में अपने बिजनेस के बारे में लिखें, हमारी सेल्स टीम कोशिश करेगी, marketing कोशिश करेगी कि आपको बताए कि आप किस तरह से यूनिकनेस कर सकते हैं अपने बिजनेस में। तो फ्रेंड्स, ये वो तरीके हैं जिससे आप अपने Brand को viral कर सकते हैं। इसीलिए मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं कि देखिए, मैं अपने बिजनेस टाइम से ना बहुत सारा सेपरेट टाइम आप लोगों के लिए यूनिक कंटेंट बनाने के लिए निकालता हूं, जहां पर मैं बिजनेस से रिलेटेड वो इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूं जो ऑलरेडी हम अपने बिजनेस में कर रहे हैं। कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना होना, उसके लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। जब आप इन वीडियोस को देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे, अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करेंगे तो आप भी नेक्स्ट लेवल पर अपने बिजनेस को ले जा पाएंगे। मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited, आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।